So students, today we are going to study photoelectric effect. Last day हम जो डिस्कस कर रहे थे एक्चुअली वो क्या था? लास्ट डे हम डिस्कस कर रहे थे कि इलेक्ट्रॉन एमिशन के बारे में, कि कैसे इलेक्ट्रॉन का एमिशन होता है, उस बारे में हमने विस्तार में चर्चा किया था। और इलेक्ट्रॉन एमिशन का चार स्टेज है, सॉरी चार टाइप्स है और चार मेथड्स है और चार प्रोसेस है, जैसे कि thermionic emission, field emission, photoelectric emission and secondary emission. इन चारों एमिशंस में हम आज डिस्कस करेंगे डिटेल्स में about the photoelectric emission और it is called photoelectric effect. इस बारे में डिस्कस करेंगे, इसका इंट्रोडक्शन, इसका हिस्ट्री कि कैसे photo electric effect discover हुआ, इसका कैरेक्टरिस्टिक्स डिस्कवर हुआ, इस बारे में आज हम चर्चा करेंगे कि इसमें कौन-कौन सा साइंटिस्ट का महत्वपूर्ण योगदान है, इस बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले photoelectric effect जो है उसका डिस्कवरी कैसे हुआ, इस बारे में हम चर्चा करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले यह आता है Hertz ऑब्जर्वेशन। Hertz का ऑब्जर्वेशन यहाँ पे बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ओके, सो किसका ऑब्जर्वेशन? Hertz, Hertz observation. तो क्या हुआ था actually, it was an accidental discovery. हुआ था ये कि ये एक्सपेरिमेंटल सेटअप जो है, इसे थोड़ा और बड़ा करके हम दिखाते हैं। तो इस एक्सपेरिमेंटल सेटअप को अगर सिंपली हम ड्रॉ करेंगे तो दो बड़ा बड़ा प्लेट था, ऐसे दो बड़ा बड़ा प्लेट था, हम्म, और इन दोनों बड़े बड़े प्लेट, मेटल प्लेट के साथ दो ऐसे बॉल जैसा लगा हुआ था, ठीक है, दोनों बॉल, और ये दोनों ही कनेक्टेड थे, ये दोनों ही कनेक्टेड थे इंडक्शन कॉयल के साथ, ठीक है। इंडक्शन कॉयल का अरेंजमेंट है, इंडक्शन कॉयल। इंडक्शन कॉयल का काम है ऑल्टरनेटिंग करंट को सप्लाई देना। तो यहाँ पे और इन दोनों स्फीयर के बीच एक एयर गैप था, दोनों स्फीयर के बीच एक एयर गैप था। तो क्या हो रहा था कि यह दोनों स्फीयर में या फिर कह सकते हो दोनों मेटल प्लेट में हम हाई पोटेंशियल डिफरेंस इन दोनों के बीच क्रिएट करना चाहते हैं, हाई पोटेंशियल डिफरेंस। तो हाई पोटेंशियल डिफरेंस हमने क्रिएट किया। जब हम हाई पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करेंगे तब क्या होगा? तब ये होगा कि सोचो तब हाई पोटेंशियल डिफरेंस के कारण एयर में जो मॉलिक्यूल्स है या सॉरी जो एटम्स है वो आयन में डिसोसिएट हो जाएगा। तो यहाँ पे होगा आयन। और एक चीज़ है इसे कहते हैं रिसीवर, यहाँ पे था, बताएँगे सबका फंक्शन एक एक करके। तो यहाँ पे क्या हुआ कि ये जो हाई पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट किया उसके वजह से एयर गैप में जो एटम था वो एटम ब्रेक हो गया आयन्स एंड इलेक्ट्रॉन्स में, आयन्स और इलेक्ट्रॉन्स में ब्रेक हो गया, आयन्स और इलेक्ट्रॉन्स में ब्रेक हो गया। पर ये हमने दिया एसी सप्लाई। एसी सप्लाई मतलब, एसी सप्लाई मतलब अभी ये प्लस हो रहा है और ये माइनस, तो नेक्स्ट साइकिल में ये माइनस ये प्लस। और हाई फ्रीक्वेंसी का एसी सप्लाई मतलब ये जल्दी जल्दी plus minus plus minus plus minus, मतलब एक रेट में बहुत हाई रेट में चेंज हो रहा है। इससे क्या हुआ कि यहाँ पे जो आयन जो इलेक्ट्रॉन था वो भी एक बार ऊपर की तरफ एक बार नीचे की तरफ ऐसे ऑक्सीलेट करेगा, क्योंकि पोलैरिटी हमेशा चेंज हो रहा है। जब ये प्लस हुआ तब इलेक्ट्रॉन जाएगा, पर फिर वही इलेक्ट्रॉन जब ये प्लस हो जाएगा तब इधर आएगा। तो इसीलिए the ions and electrons are oscillating here. और ऑक्सील इतना हाई फ्रीक्वेंसी है, मतलब बहुत जल्दी ऑक्सीलेशन कर रहा है, और इस ऑक्सीलेशन के कारण इनमें से धक्का भी हो रहा है, और ये धक्का के कारण स्पार्क्स आर प्रोड्यूस्ड. उस गैप में क्या प्रोड्यूस हो रहा है? स्पार्क, हाई वोल्टेज स्पार्क कहते हैं। Sparks are produced in that gap. और ये हाई वोल्टेज स्पार्क के साथ साथ और एक चीज़ प्रोड्यूस हो रहा है एक्चुअली, जिसका एक्सपेरिमेंट कर रहा था Heinrich Hertz, that is electromagnetic wave. जो मैक्सवेल ने थ्योरी दे गया था उसी प्रूव करने के लिए एक्सपेरिमेंट कर रहा था। तो यहाँ पे हाई वोल्टेज स्पार्क क्रिएट होता है। फिर ये जो इससे कहते हैं रिसीवर, इससे कहते हैं रिसीवर, इस रिसीवर में भी ऐसे हाई वोल्टेज स्पार्क क्रिएट होता है। यहाँ पे यहाँ पे भी क्या क्रिएट होता है ना, हाई वोल्टेज स्पार्क। तो अभी हमारे ये एक्सपेरिमेंट में क्या हुआ कि उन्होंने जब ये कैथोड में, कैथोड मतलब कौन सा है, जब कैथोड मतलब ये स्फीयर्स एक्चुअली प्लेट जो है इसे कैथोड बोल रहे हैं हम। तो यहाँ पे जब उन्होंने अल्ट्रावायलेट रेडिएशन दिया, एक्चुअली रेडिएशन फैला, तो उन्होंने क्या देखा, उन्होंने एक्चुअली अल्ट्रावायलेट लाइट फैला एक आर्क लैंप से। तो अल्ट्रावायलेट लाइट पड़ते ही मेटल सरफेस से नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल ज़्यादा बाहर आने लगा, जो हाई वोल्टेज स्पार्क जो प्रोड्यूस हो रहा था उससे और, उसे और बढ़ा दिया। तो मतलब लाइट पड़ते ही कैसा लाइट ना, यूवी लाइट। यूवी लाइट पड़ते ही हाई वोल्टेज स्पार्क और ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगा। तो इसका मतलब यूवी लाइट पड़ने के बाद ज़रूर वहाँ से कुछ ना कुछ निकला होगा। उन्होंने एक्चुअली कैथोड में दिया था तो प्रोड्यूस हुआ और क्या हुआ, इसका मतलब नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल वहाँ से निकल रहा है जो हाई वोल्टेज स्पार्क को एनहेंस कर रहा है। तो इसका मतलब लाइट का ज़रूर कुछ फंक्शन है, लाइट ही एनर्जी दे रहा है, जिसके कारण ये जो हाई वोल्टेज स्पार्क है ये और एनहेंस्ड हो रहा है। यहाँ से शुरू हुआ PHOTOELECTRIC effect का discovery. अब PHOTOELECTRIC effect को आगे ले गया Hallwachs एंड लेनार्ड। और भी साइंटिस्ट थे जो इस बारे में एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, एल्स्टर, गिटेल, हाँ, तो इनमें से दो साइंटिस्ट के एक्सपेरिमेंट के बारे में हम और जानेंगे। They are Hallwachs and Lenard. So next is Hallwachs observation. Hallwachs ने क्या ऑब्जर्वेशन किया वो हम देखेंगे। तो देखते हैं Hallwachs ने क्या किया। Hallwachs ने जो किया, उन्होंने एक इलेक्ट्रोस्कोप लिया। उन्होंने क्या लिया, उन्होंने लिया एक इलेक्ट्रोस्कोप। उन्होंने एक इलेक्ट्रोस्कोप लिया और उस इलेक्ट्रोस्कोप, इलेक्ट्रोस्कोप ऑलरेडी हम जानते हैं, क्लास एट में पढ़ा है कि charge testing charge, anybody is charged और अनचार्ज्ड, इसका टेस्टिंग करने के लिए इलेक्ट्रोस्कोप का यूज़ होता है। तो यहाँ पे Hallwachs ने क्या किया, उन्होंने इलेक्ट्रोस्कोप के साथ एक जिंक का प्लेट कनेक्ट किया। उन्होंने क्या किया ना, उन्होंने इलेक्ट्रोस्कोप के साथ एक जिंक का प्लेट कनेक्ट किया, ठीक है, जिंक प्लेट कनेक्ट किया। और जिंक प्लेट कनेक्ट करने के बाद उन्होंने ये देखा कि जिंक प्लेट में अगर पहला condition if it is initially negatively charged, अगर उसमें नेगेटिवली चार्ज पहले से दिया गया है, हम दे सकते हैं पहले से अगर नेगेटिवली चार्ज उससे दिया गया है तो उसके ऊपर अगर हम जिंक प्लेट जो है, सोचो ये तुम्हारा जिंक प्लेट है, इस जिंक प्लेट के ऊपर अगर हम अल्ट्रावायलेट रेडिएशन फेंकते हैं, यूवी रेडिएशन देते हैं, तो ये जिंक प्लेट क्या हो जाता है, इलेक्ट्रोस्कोप उसे क्या दिखाता है, पहले नेगेटिव था और अल्ट्रावायलेट रेडिएशन के बाद ये बन गया अनचार्ज्ड। तो फर्स्ट केस हुआ negatively charge zinc plate becomes uncharged when ultraviolet light fall on the plate. Second case क्या हुआ, सेकंड केस ये हुआ, अभी इस टाइम हमने इसे अनचार्ज रखा था तो जिंक प्लेट अभी था अनचार्ज्ड। फिर क्या हुआ, जब जिंक प्लेट अनचार्ज्ड था, अनचार्ज रखा था, तो फिर हमने टेस्ट करके देखा कि अल्ट्रावायलेट लाइट गिराने के बाद ये बन गया पॉजिटिवली चार्ज्ड, ये बन गया पॉजिटिवली चार्ज्ड, ये बन गया पॉजिटिवली चार्ज्ड, ठीक है। और तीसरा एक केस हुआ, तीसरा केस में क्या हुआ, तीसरा केस में अभी इस बार जिंक प्लेट को हमने पहले से ही पॉजिटिवली चार्ज करके रखा था, फिर उसके ऊपर हमने अल्ट्रावायलेट रे दिया तो it becomes more positively charge, it becomes more positively charged. And from this observation उन्होंने ये कंक्लूड किया कि ज़रूर ज़रूर अल्ट्रावायलेट रे गिरने के कारण जिंक प्लेट से कुछ नेगेटिवली चार्ज बाहर चला गया है। अगर ये जिंक प्लेट है और ये अल्ट्रावायलेट रेडिएशन है तो ज़रूर कुछ नेगेटिवली चार्ज, नेगेटिव चार्ज बाहर चला गया, जिसके कारण जिंक प्लेट ऐसा बिहेव कर रहा है। इसके कुछ साल बाद साइंटिस्ट लेनर्ड ने और एक अच्छा एक्सपेरिमेंटल सेटअप किया, जिससे उन्होंने इस PHOTOELECTRIC effect को और अच्छे से एक्सप्लेनेशन दिया। तो लेनर्ड ने क्या देखा, देखते हैं लेनर्ड ने क्या सेटअप किया और क्या ऑब्जर्वेशन किया। तो उन्होंने एक बैटरी लगाई, ठीक है। इस यहाँ पे अगर हम सेटअप को फिर से ड्रॉ करेंगे तो क्या होगा कि उन्होंने पहले एक वैक्यूम ग्लास लिया। तो पहले उन्होंने क्या लिया, पहले उन्होंने एक इवैक्यूएटेड ग्लास ट्यूब लिया, जिस ग्लास ट्यूब के अंदर ऑलरेडी दो प्लेट था, दो प्लेट है मेटल प्लेट, जिससे हम क्या कह रहे हैं, एक प्लेट का नाम है कैथोड, दूसरा प्लेट का नाम है एनोड, ठीक है। एक प्लेट का नाम है कैथोड और दूसरा का नाम है एनोड। तो सोचो हमने इसका नाम दे दिया एनोड और इसका नाम दे दिया कैथोड। अब इस कैथोड को हमने क्या किया, कैथोड को हमने कनेक्ट कर दिया पॉजिटिव बैटरी का जो, सॉरी बैटरी का जो नेगेटिव टर्मिनल है उसके साथ हमने कैथोड को कनेक्ट कर दिया, और बैटरी का जो पॉजिटिव टर्मिनल है उसके साथ हमने एनोड को कनेक्ट किया और बीच में एक एमीटर, माइक्रो एमीटर हमने कनेक्ट कर दिया। माइक्रो एमीटर क्यों कनेक्ट किया, ताकि करंट करंट है या नहीं सर्किट में ये जानने के लिए हमने ammeter means micro ammeter connect कर दिया, ताकि छोटा से छोटा करंट भी पकड़ा जाए, ठीक है। तो कनेक्ट कर दिया। अब क्या देखा गया कि नॉर्मली कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा है। फिर देखा गया जब अल्ट्रावायलेट रेडिएशन हम डाल रहे हैं, जब बाहर से अल्ट्रावायलेट रेडिएशन कैथोड प्लेट में डाल रहे हैं, यूवी रेडिएशन हम कैथोड प्लेट में डाल रहे हैं, तब क्या हो रहा है, तब हमने देखा कि सर्किट में एक करंट हमें मिला, मतलब एम मीटर कुछ रीडिंग दे रहा है। जब भी लाइट बंद कर रहा है एम मीटर भी लाइट रीडिंग देना बंद कर रहा है। तो यहाँ से लेनार्ड ने कंक्लूजन निकाला, ये क्या निकाला, तो लेनार्ड ने बताया कि जब अल्ट्रावायलेट रे यहाँ पे गिरा होगा तब जरूर यहाँ से नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल मतलब इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन निकला है, ठीक है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकला है और इलेक्ट्रॉन निकल के it will be attracted by the positively charge plate anode, और फिर ये इलेक्ट्रॉन चला गया एनोड पे, और ऐसे ही ये सर्किट कंप्लीट कर रहा है और ऐसे ही हमें करंट देखने का मौका मिल रहा है, हम करंट देख पा रहे हैं। ओके, तो ये था उसका मिशन। तो उन्होंने ये बताया कि लाइट गिरने के कारण इलेक्ट्रॉन निकला, और एक्चुअली तब तक इलेक्ट्रॉन का discovery हुआ नहीं था। उसी time at the same time Thomson ने ये बोला कि ये जो नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है that is called electron, और फिर वो लेनार्ड ने उसके बाद बोला कि ये लाइट गिरने के कारण इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, so this is photo electron, और इस जो करंट है इसे हम बोलेंगे photo electric current. So this is all about the photoelectric effect. फिर लेनार्ड ने और बेहतर, अ, ऑब्जर्वेशन करने के लिए और बेहतर एक्सपेरिमेंटल सेटअप बनाया, तो उस सेटअप के बारे में हम नेक्स्ट क्लास में चर्चा करेंगे। So this is photoelectric effect. धीरे धीरे आया, एकदम शुरू से अगर बोले तो पहले Hertz, उसके बाद Hallwachs एंड फिर फाइनली लेनार्ड, उस सबने मिलके और एक बार बता देते कि क्या हुआ कि जब लाइट मेटल प्लेट के ऊपर गिरा तो लाइट का जो एनर्जी है उस एनर्जी से इलेक्ट्रॉन मेटल प्लेट से बाहर आया और पूरा हमें करंट देखने का मौका मिला। तो ये जो लाइट के कारण करंट मिल रहा है, this is called photoelectric effect. Okay, so this is all about today's class, and if you have any doubt you can ask. Okay, if you like the video you can subscribe the channel to get more this kind of video. Thank you.